जे हिन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए आपर हिंदी साइथ के बहुत ही महत्तपोंड कॉस्चन आंसर तो वीडियो को पूरा वच्च देखें अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाएं और पर क्लिक करें ताकि और वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे जादा है जादा वीडियो को सेर करें आज का अपने यहां पर फर्ष्ट कॉस्चन क्या है तो देख लेते हैं कि बेराग के संदीपिनी के रचिनाकार कौन है यहां पर चार विकल्प आपके देगा है आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरू बताएं क्या होगा सही आंसर तो बेराग के संदीपनी की रचनाकार पूँचा है तो आपका सही आंसर है तुलसीदास यानि की विकल्प नमबर C आपका यहाँ पर सही आंसर होगा विकल्प नमबर C आपका यहाँ पर राइट आंसर है कॉस्चन नमबर आपका यहाँ पर 22 पूँचा है इनमेंसे कौन सा कथन असत्य है ग्यानसरी साखा के कभी नराकार की उपास न करते हैं या कभीर संत कभी है या पिरभू जी तुम चंदन हमपानी रेधास की पनती है संत तुलसीदास ग्यानसरी साखा के कभी है यहाँ पर आ ग्यानसरी साखा के कभी निराकार की उपास न करते हैं, कभी रिसंते कभी हैं, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी रेधास की पंती हैं, और तुलसी दास जो हैं, ग्यानसरी साखा की कभी नहीं है, इसलिए आपका विकल्प नमबर डी जो है, आपका क्यासा है, असर्थ है, और यहांपर आपका question जो अंगला क्या पूँचा ग्या है बैड देक लेते हैं तो अगला a question आपका एह रहा कि देखे भक्ति काल की रामसरी साखा के निम्र में से कौन से कभी है कौन से कभी है रामसरी साखा के कभी बताना है सूर्दास हैं, जाईसी हैं, मीराबाई हैं या तुलसी दास हैं कॉस्चन नमबर 23 है, महत्वपुन्द कॉस्चन पूँचे गया है आप से यहाँ पर और इसका जो सही आंसर है ते इसका वह आपका विकल्प नमबर D यानि की तुलसी दास तुलसी दास अभी पड़ा अभी बताये था आपके लिए तुलसी दास जो हैं यह रामसरी साखा के कभी माने जाते हैं तो बिशलू की आवतार रूप में राम का बनन लोक मंगल एवं समनवय भाबना का प्रिति पादन असद परसद विर्टियों की विजय या किष्णी की विविद लीलाओं का गायन तो आपके यहाँ पर 24 का सही आंसर है विकल्प नमबर D आपका यहाँ पर राइट आंसर ह कि किष्णी की विविद लीलाओं का गायन ये जो है राम भक्ति काब्डी की विसेश्टा नहीं है विकल्प नमबर D आपका सही आंसर होगा Q25 यहाँ पर पूँछा है तुलसी दास्क्रित बिनई पत्रिका की रचेता कौन है बिनई पत्रिका की रचेता बताना है Q25 है और आपका यहाँ पर भोत ही महत्त्रिकौन Q25 पूँचा गया है Q25 का राइट आंसर होगा आपका विकल्ट नंबर एक यान् Papi बिर्ज भासा आपका यहां पर राइट आंसर है बिरेज भासा में रचित है बिनव्ल पत्रीका विकल कण नमबर एक आपका सही आंसर यहां पर 25 पर ब्रिश भासा अब भी पर बिया तो बिसलेट całीं नहीं पर ढटार आ. है question आपका यहाँ पर जो 28 दिया गया है वह देख लेते हैं question number 28 क्या है बिने पत्री का नाम ग्रंथ की रचिना किसे ने की है इसकी रचिना बताना है मलूक दास या विक्रमा देत्य गोस्वामी तुलसीदास या की सब्दास question number 28 या आपका यहाँ पर चार विकल्प भी देगा है question number 28 का सही आंसर बताना है तो आपका यहाँ पर गोस्वामी तुलसीदास यानि की विकल्प नंबर B आपका सही आंसर होगा गोसवामी तुलसिदास इसके इस क्रंत के रचिता है तो विकल्प नमबर B राइट आंसर है किष्ण गीता वली की रचिनाकार कौन है किष्ण गीता वली की रचिनाकार आपके लिए बताना है यह आपका महत्वपूल कॉस्चन है सूर्दासे नंददासे तुलसिदासे या मीरा भाई कॉस्चन नमबर 29 का सही आंसर बताईए 29 का सही आंसर यहाँ पर क्या होगा तो किशने गीता वली पूँचा है तो किशने गीता वली के जो रचनाकार है तो आपका यहाँ पर बिल्कुल सखी answer है, महत्वपूर्ण question पूँचा गया है, यह question आपके जो है, किसी ने किसी एक्जाम में जरूर पूचे गए महत्वपूर्ण question है, और किशनी गीतावली ग्रंट की रच्नाकार पूचा है तो तुलसी दास आपका यहाँ पर सखी answer होग यहाँ पर दिया गया है क्या दिया ग्या है। देखे तुलसी द्वारा रचित नहीं और पूँचा है आपसे गी तो इन all let क्या होगा चौन नुम्ह से तुलसी दास द्वारा रचित नहीं पूँचा हैसे तो विकल्ब नमबर आपका यहां पर टी जी टी परी कश्चय देख की तुलसी दास जी ने भी भिरमर गीत परंपरा की अंतरगत भिरमर गीत की रचिना की है जो संकले थे एक किस में संकले थे जान की मंगल में गीता वली में कृष्णी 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 गीता वली में नमबर आपको यहां पर जो यहां पर क्या दिया गया है अंगला question 36 देख लेते हैं क्या दिया गया है question number 34 की भक्तिकाल के किस कभी ने संस्कृत को छोड़कर भी संस्कृत की सास्रिय परंपरा का निरवहन किया है जाईसी ने तुलसिदास धूरतास या नंददास तो यानि कि विकल्प नमबर आपका यहां पर C right answer होगा, तुलसिदास आपका सही answer है, बिलकुल चाही, question number 36 क्या पूंचा गया है, तो question number 36 आपका गीता बली है, तो गीता बली क्या है, यह आपके लिए बताना है, मक्तक काब है, प्रवंद काब है, अतुकांत काब है, या इनमें से कोई नहीं, question number 36 है, और आपका बहुत ही महत्तपुन question यहां पर पूंचा गया है, question number 37 का सही answer बताईए, तो गीता बली है, तो आपके यहां पर right answer होगा, बिलकुल चाही, विकल्प नमबर एक यानि की मक्तक काब है, मक्तक काब है, विकल्प नमबर एक आपका right answer होगा, रामचरित मानस से सर गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचे थे, गीता बली और यह जो क्या है, मुक्तक काब है, question number 38 है, कि रामचरित मानस का ज्यान दीपक पिरसंगे किस कांड में बनने थे, भै कांड बताईए किस कांड में यह बनने थे, तो आपके यहां पर सही answer question number 38 है, और इसका जो सही answer है, रामचरित मानस का ज्यान दीपक पिरसंगे किस कांड में बनने थे, तो question number है, आपके यहां पर 38 और 38 का जो सही answer है, वह आपके यहां पर विकल नमबर एक यानिकी रामचरित मानस का ज्यान दीपक पिरसंगे किस कांड में बनने थे, तो question number है, आपका यहाँ पर 49 पूँचा है रामचरित मानस से किस संबाद का संबंद नहीं है देखे नहीं पूँचा है आपसे रामचरित मानस से किस संबाद का संबंद नहीं है तो आपका सही आंसर यहाँ पर रामचरित मानस से किस संबाद का संबंद नहीं है तो यहाँ पर क्या है कि रामचरित मानस का संबंद बिकल्पों में से दिये गए सभी संबादों से है तो यहाँ पर सभी संबादों से है बताया गया है आपका नहीं किसी से नहीं है तो आपको यहाँ पर question number 48 देख लेते हैं नीचे दो बाग के दिये गए हैं इन्वेसे एक को कथन ए और तता दूसरे को कारण आर की संग्या दिये गई है तो यहाँ पर आपके लिए इसको छोड़ देते हैं इस question को यहाँ पर काई से यहाँ पर option आपकी यहाँ पर दिये संबंदित question देख लेते हैं यहाँ पर किष्ण कापे से संबंदित question है आपका क्या है यहाँ पर तो किष्ण कापे से संबंदित question आपका पूंचा है कि सूरदास के विशाय में कौन सा कथन गलत है तो गलत कथन का चैन करना है वह गलत कथन कौन सा है आप बताईए यहाँ और सूर्दास के संबंद में, सूर्दास जी के विशय में, तो आपके यहाँ पर question number first है, और किशने भक्ती काप इसे संबंद थे, और इसका जो सही answer है, विकल्प number 1, यानकि सूर्दास को सभी विद्वान जनवान्धे मानते हैं, एक कैसा है, गलत कतन है, विकल्प number आपका एक right answer है, विकल्प number 1 आपका सही answer है, बिल्कुल सही, और question number 2, यहाँ पर आपका दिया गया है, question number 2, क्या पूछा गया है, कि सूर्दास किस काल के कभी हैं, question number 2 का right answer यहाँ पर बताना है, रीतिकाल, आदुनेकाल, भक्तिकाल या अपरोप्तिमेंसे, कोई नहीं, question number 2 का right answer, आपका यहाँ पर जो होगा, भै क्या होगा, तो बिल्कुल सही answer बताया, आप लोगोंने की विकल्प number 2 right answer है, भक्तिकाल, भक्तिकाल आपका यहाँ पर सही answer है, उनका यहाँ पर सही answer है, question number आपका, यहाँ पर देखिए, भक्तिकाल की किष्ण भक्ति का पधारा की अंतरग भक्ति कालिन में जो किष्ण भक्ति धारा काब्यधारा इसके अंतरगत इतने कभी आती है कॉस्षिय नमबर आपकہ इहाँ पर तीन पूछा गया है क्या पूछा गया है कि सूरदास कौन इसी धारा की पृतिनी धी कभी है तो सूरदास बताना है बताइए Question number है आपके यहां पर 3 और 3 का जो सही answer है वह है आपके है राइट आंसर क्या होगा सही answer अब भी पड़ा क्या पड़ा किष्णे काप विधारा के अंतरगत आते हैं सूरदास तो विकल्प नबर 1 आपके हैं आपके हैं पर सही answer होगा इनमें से आप बहे किर्ती बताईए कौन सी बहे किर्ती है जिसको नहीं लिखा है सूर्दास जी ने तो आपका सही आंसर होगा विकल्प नमबर नहापर बी आनिकी दो हवली दो हवली आपका यहाँ पर सही आंसर होगा दो हवली बिल्कुल सही राइट आंसर है दो हवली जो यहाँ पर पूंचा है पांच इनवे सी सूर्दास की किरती कौन सी है सूर्दास की किरती बताईए यहाँ पर कौन सी है महत्वपूर्ण कॉस्चन पूंचे गया है और इसका जो सही आंसर है कवीता वली गीता वली साहित लहरी अगंगा लहरी तो आपका यहाँ पर सही आंसर है 5 का विकल्प नंबर B आनि की साहित लहरी आपका यहां पर सही आंसर है साहित लहरी आपका राइट आंसर बिल्कुल सही विकल्प नंबर B राइट आंसर है B आपका सही आंसर है question number 6 पूंचा गया है सूर सागर किस भासा की किरती है खड़ी बोली बिरजबसा यानि की विकल्प नंबर आपका यहां पर B राइट आंसर होगा प्रमानों की अभाव में सूर सागर को बिरजबसा की पहली रचना मानते हैшь question number 7 यहां पर पूंचा गया है क्या पूंचा गया है तो देख लेते हैं Q7. इनमें से सूर की कौन सी रचना नहीं है? सूरसागर, साहितलहरी, सूरसारावली, रासपंचध्याई. Q7. महत्वपुन्ड, Q7. क्या होगा? इसका सही आंसर आपके लिए बताना है. कि इनमें से सूर की रचना कौन सी नहीं है? नहीं पूँंचा है तो आपके सही आंसर D right answer होगा की रासपंचध्याई. देखें, जो रासपंचध्याई है यह सूर की रचना नहीं है. यह किसकी रचना है? यह है, नंददास. यहाँ पर नंददास आपका सही आंसर होगा. कि बिल्कुल सभी नंद दास की है और सिष जो रचनाई आपकी यहांपर दी गई है एक इसकी है सूर्दास जी की कॉस्चन नम्मर आपका आठ पूंचा है आपर सूरदास है किस रस का कोणा कोणा ज्ञांक आए है यह क्वास्चन तो कई बार पूंचा जा चुका तो बहो है कौन सा रस है कौन सा रस है जिसका कौनः कौना जहांक आये हैं तो आपका सुभाव जब तक स्रस्थी रहेगी इस भाव की परत्मानिता भी रहेगी question number आपका 9 पूंचा है सेयद इब्राहिम का कभी नाम क्या है तो जान कभी है रसखान है आलम है इनमें ऐसे कोई नहीं तो सेयद इब्राहिम सेयद इब्राहिम का वताना है तो क्या होगा कभी नाम इनका तो आपका सही आंसर होगा विकल्प नमबर C आनिकी रस्खान इनका जो है कभी नाम है सयद इब्राहिम का तो विकल्प नमबर C राइट आंसर है रस्खान का बास्विक नाम जो है सयद इब्राहिम था और question number आपके यहाँ पर 10 पूँचा है प्रेम बाटी का नाम की ग्रंथ रचित है किसकी द्वारा रस्खान द्वारा गंददास द्वारा रहीम द्वारा या मीरा बाई द्वारा question number 10 है महत्वपूर्ण question पूँचा क्या है और इसका जो सही answer है आपका यहाँ पर विकल्प नमबर एक आनिकी रस्खान द्वारा रस्खान आपके यहाँ पर सही answer होगा बिल्कुल सही रस्खान जनों ने बताया है विकल्प नमबर एक उनका यहाँ पर right answer है तो इस पिरका को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और सभी के लिए जय हिंद्द